बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे Operation Research. उसका लेक्चर हमारे पास टू है। हमारे चैनल का नाम Asif Mahmood Ap Mathematics है। यहाँ पे FSc, BS, BSc, MSc Mathematics को डिस्कस किया जाता है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे शेयर करें। हमारे पास आज इम्पॉर्टेंट टॉपिक है Objective Function. देखें आपके पास गिवन होगा जैसे f of x, f of x व y is equal to two x plus three y या minimum of f of x व y two x plus five y. देखें हमारे पास फंक्शन गिवन होगा जिस फंक्शन को हम मैक्सिमाइज करेंगे या मिनिमाइज साबित करेंगे और इस फंक्शन को हम कहते हैं Objective Function. देखें लिखा हुआ मैंने a function which is maximized और minimized is called objective function. देखें जो पिछली लेक्चर था हमारे पास उसमें सिर्फ हमारे पास लीनियर कंस्ट्रेंट गिवन थी two x plus three y less equal to ten, x plus five y less equal to seventeen. इनको हम कहते हैं लीनियर इनक्वालिटीज़ या हम इनको बोलते हैं कॉन्स्ट्रेंट्स। तो और ये हमारे पास अब नया एक फंक्शन आ गया जो मैक्सिमाइज भी हो सकता है और मिनिमाइज भी। तो इस फंक्शन को हम कहते हैं Objective Function. अब इस फंक्शन को हम मैक्सिमाइज साबित करेंगे या मिनिमाइज, तो उसके लिए हमें क्या दरकार होते हैं, कॉर्नर पॉइंट्स। तो कॉर्नर पॉइंट्स या इनको हम बोलते हैं वर्टेक्स। तो ऑलरेडी मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ, जो आपके पास कॉर्नर पॉइंट्स आएंगे वो हम इस Objective Function में पुट करेंगे, हमारा आंसर मैक्सिमम भी आ सकता है और मिनिमम भी आ सकता है। इस सोल्यूशन को हम कहते हैं Optimal Solution. देखें the feasible solution, feasible solution का बड़ा मतलब है कि x greater equal zero, y greater equal to zero. जो आपका सोल्यूशन होगा वो कहाँ लाई करेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। जो आपका सोल्यूशन होगा वो कहाँ लाई करेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट। फीजिबल सोल्यूशन कौन सा होता है, जो फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करे। Which max, which maximize or minimize the objective function, जो Objective Function को मिनिमाइज करेगा या मिनिमाइज मैक्सिमाइज करेगा, is called objective optimal solution. तो हम, हम अब डिस्कस, डिस्कस करेंगे क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारे पास है minimize f of x y is equal to two x plus y. हमारे पास लीनियर इनक्वालिटीज या इनको हम बोलते हैं कॉन्स्ट्रेंट्स। हमारे पास है x plus y greater equal to three, seven x plus five y less than equal to thirty five, x greater than zero, y greater than zero. इसका मतलब जो आपका सोल्यूशन है वो बेटा कहाँ लाई करेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो इनको चेंज करें, the associated The associated equations are, inequality की जगह पे हम क्या लेंगे, इक्वलिटी रिप्लेस कर देंगे। X plus y is equal to three, seven x plus five y is equal to thirty five. इसको बोलें इक्वेशन नंबर वन, इसको बोलें इक्वेशन नंबर टू। हमारे पास देखें जो लाइन वन है इसमें भी दो वेरिएबल हैं, ये x को भी कट करेगी और y को भी। लिखें the line one cut the x axis. जब कोई लाइन x को कट करेगी वहाँ y की वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो। यहाँ y की वैल्यू ज़ीरो पुट करें, x की वैल्यू क्या रहेगी, थ्री। तो लिखें x intercept. तो क्या करते हैं, पहले x की वैल्यू लिखते हैं बाद में y की। x की वैल्यू क्या है थ्री, y की वैल्यू क्या है ज़ीरो। नेक्स्ट लिखें the line one cut the y axis. देखें लाइन वन x को भी कट करेगी y को, जब y को कट करेगी x की वैल्यू ज़ीरो पुट करें यहाँ x की वैल्यू ज़ीरो, तो y की वैल्यू क्या आ गई थ्री। तो लिखें y intercept, पहले x की वैल्यू आएगी बाद में किसकी वैल्यू आएगी, y की। इसी तरह लाइन टू है, लिखें दी लाइन टू, वही काम करें, इसमें भी दो वेरिएबल हैं। The line two cut the x axis, जब ये x को कट करेगी तो y की वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो। पुट करें यहाँ y की value zero, seven x is equal to thirty five, seven पे डिवाइड करें, x की वैल्यू क्या आ गई फाइव। तो लिखें x intercept, पहले आएगी हमारे पास x की वैल्यू फाइव, y की वैल्यू ज़ीरो। इसी तरह the line the line two cut the y axis, जब ये लाइन y को कट करेगी तो x की वैल्यू क्या होगी ज़ीरो। पुट करें यहाँ x की value zero, five y is equal to thirty five, five पे डिवाइड करें y is equal to seven, तो लिखें y intercept. तो देखें पहले x की वैल्यू आएगी बाद में y की वैल्यू आएगी। देखें मैंने दोनों लाइंस का या दोनों इक्वेशन का x intercept भी निकाल लिया और मैंने इनका y intercept भी निकाल लिया। नेक्स्ट देखें हमारे पास इनका ग्राफ ड्रा करेंगे। हमारे पास ये है x y coordinate system, x axis और वाई एक्सिस। तो देखें मैंने जो पहली लाइन है उसके पॉइंट्स मैंने निकाले थे थ्री व ज़ीरो, ज़ीरो व थ्री। जो दूसरी लाइन है उसके पॉइंट थे फाइव वा ज़ीरो और ज़ीरो वा सेवन। देखें x की मैक्सिमम वैल्यू क्या है, फाइव है और y की मैक्सिमम वैल्यू क्या है, seven. One two three four five, one two three four five, one two three four five six seven, one two three four five six seven. तो देखें पहला पॉइंट क्या है, थ्री वा ज़ीरो। ये देखें थ्री वा ज़ीरो, ये ओरिजिन है क्योंकि आपको पता है कि एक्स एक्स पे वाई की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो। अगला पॉइंट क्या है, ज़ीरो वा थ्री और वाई एक्सिस पे एक्स की वैल्यू ज़ीरो। तो दोनों पॉइंट्स को मिलाएं आपस में, हमारे पास देखें ये लाइन आ गई। और नेक्स्ट हमारे पास क्या है, फाइव वा ज़ीरो, ये आ गया हमारे पास फाइव वा ज़ीरो क्योंकि वाई एक्स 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 पे वाई की वैल्यू ज़ीरो। नेक्स्ट हमारे पास क्या आ गया, ज़ीरो वा सेवन। मिलाएं दोनों पॉइंट्स को आपस में, ये हमारे पास देखें लाइन आ गई। अब आपके पास जो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट था जो मैंने आपको बताया था, आप चेक करके चेक करते हैं, चेक एट ओरिजिन। ओरिजिन का बेटा क्या मतलब है, ज़ीरो ज़ीरो। देखें ये हमारे पास ओरिजिन है, ओरिजिन पे x की वैल्यू भी ज़ीरो होती है, y की वैल्यू भी क्या होती है, ज़ीरो। हमारे पास दो इक्वेशन थी, x plus y greater equal to three थी और seven x plus five y less than equal to thirty five. तो हम क्या करें, इस पॉइंट में इनको चेक करें कि कौन सी ट्रू करती कौन सी फॉल्स। एक्स की वैल्यू ज़ीरो, वाई की value zero, zero greater equal to three. देखें ज़ीरो कभी थ्री से बड़ा नहीं होता, इसका मतलब कंडीशन क्या होगी, फॉल्स। अब दूसरी यहाँ पुट करें, zero zero, zero less than thirty five, zero हमेशा लेस होता है थर्टी फाइव से, ये क्या हो गई, ट्रू। अगर आप गौर करें जो लाइन वन थी, ये जो फर्स्ट है इसको मैं चलो टू बोलता हूँ, इसने जो लाइन वन है इसने क्या किया, फॉल्स, और इसने क्या किया, ट्रू। देखें इस लाइन ने ट्रू किया और इसने क्या किया, फॉल्स। अब आप देखें इसका मतलब है कि इसका सोल्यूशन ओरिजिन की तरफ आएगा, जिसने ट्रू किया, जिसने फॉल्स किया उसका सोल्यूशन ओरिजिन से दूर जाएगा। दोबारा नोट करें बेटा, इस लाइन ने, ये जो लाइन है, ये जो इक्वेशन है, इसने ट्रू किया ओरिजिन को, इसका आंसर ओरिजिन की, ये ओरिजिन है, इसका आंसर ओरिजिन की तरफ आएगा। इसने फॉल्स किया, इसका आंसर ओरिजिन से दूर जाएगा, यानी इस लाइन से ऊपर। अब हमें क्या चाहिए, दोनों का कॉमन सोल्यूशन, दोनों का कॉमन, तो दोनों का कॉमन सोल्यूशन क्या होगा, ये दरमियान वाला।
इनकी अच्छी तरीके से आप प्रैक्टिस करें आप लोग। और देखें ये जो हमारे पास जो शेडेड है, ये जो शेडेड एरिया है ये वाला, ये हमारे पास क्या है, सोल्यूशन। लिखें shaded area, area solution, solution of given inequalities. ये हमारे पास क्या है, इसका सोल्यूशन है ये जो। अब आप देखें, फिर मैंने क्या बताया था आपको, कॉर्नर पॉइंट, ये जो बाउंड्री पॉइंट है ये, ये, ये और ये बड़ा वो बाउंड्री पॉइंट होते हैं जो बड़ा सोल्यूशन रीजन हो। ये देखें ये हमारे पास सोल्यूशन है, जो इस सोल्यूशन रीजन के जो बाउंड्री पॉइंट, यहाँ दो लाइनें आपस में क्या करती है, इंटरसेक्ट, ये वाले इसके क्या हैं, बाउंड्री पॉइंट्स हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, कॉर्नर पॉइंट्स। तो देखें हमारे पास कॉर्नर पॉइंट क्या क्या हैं, थ्री व ज़ीरो और फाइव व ज़ीरो और ज़ीरो व थ्री और ज़ीरो व सेवन। ये हमारे पास क्या आ गया, कॉर्नर पॉइंट्स। ये कॉर्नर पॉइंट हम one by one, one by one एक एक करके हम इस फंक्शन में पुट करेंगे। हमने कौन सी वैल्यू निकालनी है, मिनिमम वैल्यू। तो देखें हमारे पास फंक्शन जो है वो एफ ऑफ एक्स है, हमारे पास जो फंक्शन है f of x, x f of x y, यानी इसको हम साबित करना मिनिमम, वो बराबर है टू एक्स प्लस वाई के। चलिए मैं इसको सिंपली ला, एफ ऑफ एक्स वाई हमारे पास है टू एक्स प्लस वाई, तो ये हमारे पास क्या है, कॉर्नर पॉइंट्स। तो ये कॉर्नर पॉइंट हम वन बाई वन पुट करते हैं अपना फंक्शन में। यहाँ पुट करें, क्या कॉर्नर पॉइंट पहला थ्री व ज़ीरो, एक्स की वैल्यू थ्री, वाई की वैल्यू ज़ीरो, पुट करें यहाँ two into three plus zero, तो क्या आ गया सिक्स। दूसरा कॉर्नर पॉइंट क्या है, फाइव व ज़ीरो, पुट करें यहाँ पे two into five plus zero, तो क्या आ गया टेन। नेक्स्ट कॉर्नर पॉइंट क्या है, ज़ीरो व थ्री, पुट करें मेरे बेटे, एक्स की वैल्यू ज़ीरो, वाई की वैल्यू थ्री, तो two into zero plus three, तो क्या हमारे पास आ गया सेवन। और हमारे पास कॉर्नर पॉइंट और एक लिखें, एक कॉर्नर पॉइंट और आ रहा था ज़ीरो व सेवन, तो ये पुट करें ज़ीरो व सेवन, ये पहली एक्स की वैल्यू होती है और दूसरी वाई की वैल्यू, यानी वाई सेवन एक्स ज़ीरो, तो पुट करें यहाँ पे two into zero plus seven, sorry ये थ्री अभी, ज़ीरो प्लस थ्री थ्री, क्या आ गया सेवन। हमने क्या साबित करना मिनिमम, तो देखें इनमें मिनिमम वैल्यू कौन सी है थ्री, तो किस पॉइंट पे है ज़ीरो और थ्री। इसका मतलब हमारे पास मिनिमम फंक्शन है ज़ीरो थ्री पे, जो इसकी मिनिमम वैल्यू है वो क्या है थ्री। इसका मतलब हमारे पास जो फंक्शन है so f of x y is minimum at zero व थ्री, ये हमारे पास कहलाता है इसका Optimal Solution. तो देखें Optimal Solution में भी जो हम <clears throat> सोल्यूशन यूज़ करते हैं, यानी जो कॉर्नर पॉइंट या उस, जो उसका सोल्यूशन जो डिस्कस होता है वो भी क्या होता है, फीजिबल सोल्यूशन। ये सबसे Important lecture है। आप इस कंडीशंस को यानी फीजिबल रीजन को, फीजिबल सोल्यूशन को, फीजिबल सोल्यूशन सेट और आपके पास Objective Function और Optimal Solution, इनको आप अच्छे तरीके से सबको डिस्कस करें। ये आपका Important lecture है इस आपका Operation Research का।